बासमती चावल की उत्पत्ति का पता भारतीय उपमहाद्वीप, विशेषकर हिमालय पर्वत चोटियों के पश्चिमी तलाओं तक लगाया जा सकता है। बासमती शब्द दो संस्कृत शब्दों से उत्पन्न हुआ है, बास, जिसका अर्थ है सुगंध, और मति, जिसका अर्थ है वासना से भरा या सुगंधित। इस शब्द से ही पता चलता है कि बासमती चावल की खासियत उसकी खुशबूदार और विशिष्ट सुगंध है। बासमती चावल का इतिहास हजारों वर्ष पहले तक जाता है और इसे सदियों से भारतीय उपमहाद्वीप में उत्पन्न किया और खेती किया जाता है। पारंपरिक बासमती चावल इसके अद्भुत स्वाद, खुशबू और लंबे, पतले अनाज के अनोखे अनुभव के लिए जाना जाता था। ये प्राचीन भारतीय राजा और सम्राटों द्वारा उनकी उच्च गुणवत्ता के लिए बहुत मूल्यवान माना जाता था और इसे अक्सर राजवंशों के लिए शोभा पूर्ण आहार माना जाता था। समय के साथ बासमती चावल ने भारत ही नहीं बल्कि पाकिस्तान और ईरान के कुछ हिस्सों में भी लोकप्रियता हासिल की। हिमालय पर्वतों की पादुकाओं में मौसमी स्थितियां, उर्वर भूमि और जल स्रोत ने बासमती चावल की खेती के लिए एक आदर्श पर्यावरण प्रदान किया, जिससे इसकी विशेषग्रहीनी विशेषताएं और विशेष गुण बढ़े। आज भारत वैश्विक रूप से बासमती चावल के सबसे बड़े उत्पादक और निर्यातक है। पारंपरिक बासमती चावल जैसे प्रकार, जैसे ट्रेडिशनल बासमती और 1121 बासमती, अभी भी खेती किए जाते हैं और उनके प्रीमियम गुणवत्ता और सुगंध को बचाए रखने के लिए किसान लगातार उन्हें उत्पन्न करते हैं, रखरखाव करते हैं और उन्हें संरक्षित करते हैं। बासमती चावल के कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। यह एक विशेष और गुणवत्ता वाला चावल है जो निम्नलिखित तरीकों से आपके स्वास्थ्य को फायदेमंद बनाता है। सांत्वना देता है। बासमती चावल का खास अरोमा और स्वाद भोजन का आनंद बढ़ाते हैं। इसका सेवन करने से भोजन का आनंद बढ़ता है और आपको सांत्वना मिलती है। आंतरिक पोषक तत्व। बासमती चावल में अच्छी मात्रा में पोषक तत्व जैसे प्रोटीन, आयरन, फास्फोरस, विटामिन आदि पाए जाते हैं, जो शरीर के संरचनात्मक कार्यों के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। सेहती हृदय। बासमती चावल में कम मात्रा में चिकनाई होती है, जो हृदय स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद है। इससे वहां कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम होता है और हृदय रोगों का खतरा कम होता है। पौष्टिक स्टार्च। बासमती चावल में विशेष प्रकार की स्टार्च होती है, जिसे रेसिस्टेंट स्टार्च कहा जाता है। ये पौष्टिक होता है और शरीर में विटामिन ए और डी को बढ़ावा देता है। मधुमेह नियंत्रण। बासमती चावल का रेसिस्टेंट स्टार्च मधुमेह के प्रबंध में मदद करता है क्योंकि इसके खाने से ब्लड शुगर का स्तर नियंत्रित रहता है। पाचन सुविधा। बासमती चावल आसानी से पच जाता है और पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करता है।